नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका दन्यूस टॉक में अपने हिस्से का खाना खिला देता था ये विखारी बिमार होने पर कुट्टों ने इस तरह चुकाया एहसान दुनिया में कुट्टे को सबसे अधिक वफादार पशु माना जाता है कभी कभी अपने जानवर के लिए जान भी दे देता है हाली में शोशल मीडिया पर एक ऐसा ही पोस्ट वाइरल हो रहा है जिसके बाद ये पूरा मामला सामने आया जानकरी के मताबिक ये मामला ब्राजील के रियो डोशुल शहर का है बता दे के गरीब व्यक्ति बेघर होनी की वज़ा से यहाँ पर एक गरीब व्यक्ति को खराब स्वास्त के वज़े से अस्पताल में भरती कराना पड़ा और उसके पीछे पीछे आदमी नहीं बलकी चार कुत्ते चले आए अस्पताल के करपचारियों ने जब कुत्तों को देखा तो उन्हें हरानी हुई लेकिन बाहर खड़े इन कुत्तों की आँखों में उस व्यक्ति के लिए प्यार शलक रहा था ये पूरा मामला ब्राजील केक निजी अस्पताल की नर्स क्रिस दौरा फेस्बुक पर पोस्ट किया गया उन्होंने पोस्ट में लिखा कि रात में अस्पताल में एक बीमार व्यक्ति को भरती कराया गया वक्त तीन बज़ रहे थे नाम है सीजर उसके साथ कोई इनसान नहीं बलकी चार कुत्ते आये और गेट पर आकर रुख गए बताया जा रहा है कि एस्पताल के प्रशाशन ने उन कुत्तों को देखा और उन्हें अंदर बुलाया और उन्हें खाना भी खिलाया इसे पता चला कि व्यक्ती रोज उन कुत्तों को खाना खिलाता था इतना ही नहीं कभी कबार तो वो कुत्तों के लिए भूखा भी रह जाता था नर्स क्रिस ने इस पोस्ट को शेर किया जिसे अब तक 80,000 लोग देख चुके हैं शेर कर चुके हैं और 22,000 लोगों ने कमेंट भी किया है कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको हमारे आज की ये खबर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट बॉक्स में जाकर अपने कमेंट देना ना भूले साथ ही इसी तरह की रोचक और मज़िदा जानकारियों और खबरों के लिए दन्यूस टॉक को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद